भड़कीले रंग की लाल और नीली टाई, हेलीकॉप्टर इंजन की आवाज में media briefing, late night absurd tweets और देश, समाज, राजनीति और मीडिया में डिवाइसिव पॉलिटिक्स के लिए बहुचर्चित राष्ट्रपति Donald Trump क्या सचमुच America और वर्ल्ड के लिए Useless President थे, या हम ट्रंप को नकारने में उनके टर्म के पॉलिसी डिसीजंस को सिरे से खारिज कर रहे हैं और लैंडमार्क चेंजेस को कहीं नजरअंदाज तो नहीं कर रहे? मीडिया के शोरगुल से दूर इस वीडियो में समझने की कोशिश करेंगे ट्रंप की पॉलिटिक्स और policies को, जानेंगे कितनी सफल रही ये नीतियां और इसके क्या दूरगामी परिणाम होंगे, क्योंकि याद रहे ट्रंप हारे हैं, Trumpism नहीं। आखिर में अमेरिकी चुनाव के मद्देनजर भारत के लिबरल्स और Liberal Media के लिए फूड फॉर थॉट। तो कैसा रहा प्रेसिडेंट Donald Trump का चार साल का कार्यकाल? America फर्स्ट और मेक America ग्रेट अगेन के नारे के साथ 2017 के इनॉग्रल स्पीच में ही ट्रंप ने अपने कार्यकाल की प्राथमिकताएं बता दी थीं। उन्होंने America फर्स्ट को प्रमुखता के साथ प्रेजेंट किया था और यूएस ट्रेड डेफिसिट को रिड्यूस करना, अलायंस पार्टनर यानी यूरोप से उनके हिस्से का आर्थिक भार उठाने पर जोर देना और रेडिकल इस्लाम को कंटेन करने जैसी कई बातों को हाईलाइट किया था। भले ही Trump make America great again के नारे को जस्टिफाई नहीं कर पाए हों, भले ही उन्होंने अमेरिकी हितों को भी नुकसान पहुंचाया होगा, पर अपनी नीतियों को लेकर वो अपने इनॉग्रल स्पीच से बहुत ईमानदार रहे हैं। ट्रंप एडमिनिस्ट्रेशन ने शुरुआत से ही इस बात पर जोर दिया कि सेकेंड वर्ल्ड वॉर के बाद स्टैब्लिश किया गया लिबरल इंटरनेशनल ऑर्डर अब अमेरिकन इंटरेस्ट को सेटिस्फाई नहीं करता है। दोस्तों, सेकेंड वर्ल्ड वॉर के बाद जब दुनिया लिबरल डेमोक्रेसी और कम्युनिज्म में बट गई थी, तो अपने डोमिनेंस को बढ़ाने और डेमोक्रेसी को पूरी दुनिया तक पहुंचाने के लिए America ने वेस्टर्न यूरोपियन कंट्रीज के साथ मिलकर मल्टीलैटरल ऑर्गेनाइजेशंस क्रिएट किए थे। नाटो जैसे मिलिट्री अलायंसेस रशिया के खिलाफ बनाए थे और खुद को वर्ल्ड का पुलिसमैन बना लिया था। लेकिन अब दुनिया बदल चुकी है। अब America को न सिर्फ China और ईस्ट एशियाई देशों से बल्कि फ्रेंडली वेस्टर्न यूरोपियन देशों से भी आर्थिक मोर्चे पर कंपटीशन का सामना करना पड़ रहा है। ग्लोबलाइजेशन और अनफेवरेबल ट्रेड टर्म्स के कारण यूएस ट्रेड डेफिसिट काफी बढ़ा। मीडियम और हाउस होल्ड एंटरप्राइजेस खुद को सस्टेन नहीं कर पा रहे थे और कॉस्ट ऑफ लिविंग America में तेजी से बढ़ रहा है। ऐसे में एक बिजनेस टर्न पॉलिटिशियन ट्रंप का यह मानना था कि अपने पैसों से वर्ल्ड की पुलिसिंग करना अमेरिकन इंटरेस्ट में नहीं है। तो क्या किया ट्रंप ने?
ट्रंप ने एक के बाद एक कई इंटरनेशनल ट्रीटीज, अग्रीमेंट्स और मल्टीलैटरल ऑर्गेनाइजेशन से अमेरिका को विड्रॉ करना शुरू कर दिया। मिसाल के तौर पर देखें तो 2017 में टीपीपी, ट्रांस पैसिफिक पार्टनरशिप, जो ओबामा एडमिनिस्ट्रेशन ने नेगोशिएट किया था, 2018 में UNESCO, Iran nuclear deal, United Nation Relief and Works Agency for Palestine, UNHRC, Intermediate Range Nuclear Forces Treaty और 2020 में Paris Agreement on Climate Change, Treaty on Open Skies और आखिर में हमारे और आपके सबसे प्रिय वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन से। ट्रंप की अमेरिका फर्स्ट की इस नीति की आलोचना दुनिया भर के जानकार करते हैं। ये सच है कि अमेरिका के सॉफ्ट पावर में मल्टीलैटरल ऑर्गेनाइजेशन की काफी भूमिका है और इस स्पेस को खाली करना निश्चित रूप से एक वैक्यूम क्रिएट करता है जो दूसरे देश भरने का प्रयास करेंगे। China ने कुछ ऐसा ही किया और आज China कई ऑर्गेनाइजेशन में डिक्टेटिंग रोल में है। नाटो और रशिया से सॉफ्ट स्टैंड रखने के संदर्भ में ट्रंप की नीतियां भले ही क्रिटिसाइज की जा रही हों, पर कई मायनों में यह विजनरी है। यूरोप और American Democrats cold war era में जीना चाहते हैं, पर ट्रंप रशिया को एनिमी नंबर वन नहीं मानते। रशिया अब एक यूरोपियन प्रॉब्लम है और नाटो में यूरोपियन प्रॉब्लम के लिए अमेरिकन मिलिट्री सब्सिडी लॉजिकल नहीं लगता, क्योंकि आर्थिक मोर्चे पर भी यूरोप कोई सब्सिडी अमेरिका को नहीं देता, बल्कि उसका फियर्स कॉम्पिटिटर है वो। इसके अलावे अपने कमर्शियल हितों के कारण यूरोप का China के प्रति रुख काफी एम्बिवेलेंट है, इसलिए यूरोप को अपने डिफेंस एक्सपेंसेस की जिम्मेदारी लेनी चाहिए। ट्रंप ने नाटो मेंबर कंट्रीज को अग्रीड डिफेंस एक्सपेंडिचर्स के लिए प्रेशराइज किया, यहां तक कि उन्होंने जर्मनी से 12,000 नाटो फोर्सेस विड्रॉ भी कर लिए। अमेरिका की नई चिंता अब चीन है और अमेरिकन पॉलिसी मेकर्स को रशिया के प्रति अपने स्टैंड को बदलने की जरूरत है। जहां मैकेंडर और कार्ल हॉशफर की हार्टलैंड थियरी ने हिटलर को रशिया पे अटैक करने के लिए इंस्पायर किया, वहीं स्पाइकमैन की रिमलैंड थियरी ने अमेरिकन पॉलिसी मेकर्स को मजबूर किया कि वो सेकेंड वर्ल्ड वॉर के बाद भी Middle East में अपने डोमिनेंस को बनाए रखें। हालांकि यूएसएसआर के टूटने के बाद यह थियरी उतनी रेलेवेंट नहीं थी, पर तभी कॉर्पोरेट ऑयल ग्रीड ने बुश को इराक की तरफ धकेल दिया। जॉर्ज बुश के इराक वॉर और उनके सक्सेसर मिस्टर ओबामा के अरब स्प्रिंग ने अमेरिका को लगभग 20 साल तक Middle East में उलझा कर रखा। ऐसे में Donald Trump की एग्जिट Middle East पॉलिसी काफी रेलेवेंट और लॉजिकल है। आईसिस को कंटेन करना और उसको कंटेन करने के अलावे अमेरिकन मीडिएशन में सितंबर 2020 में साइन किया गया इसराइल, यूएई और बहरीन के बीच Abraham Accord for normalisation of relationship Trump administration की one of the best achievements हैं। अमेरिकन Liberal Media कुछ हद तक इंडियन Liberal Media की तरह ही है, जो कुछ अच्छे पॉलिसी मूव्स और डिसीजन को इसलिए क्रिटिसाइज करते हैं क्योंकि सामने वाला उनके विचारों का नहीं है। भारत में भी आर्टिकल 370 को हटाया जाना एक लैंडमार्क इवेंट है। भले ही ये कश्मीर प्रॉब्लम को सॉल्व करे या ना करे, पर 30 सालों के बने हुए स्टेटस को को वो निश्चित रूप से बदलता है।
पर हमारी लिबरल मीडिया कोई और राग अलाप रही थी। ठीक ऐसे ही वेस्टर्न लिबरल मीडिया ने भी पैलेस्टीन के कॉज की आड़ में ट्रंप को कोसने में कोई कसर नहीं छोड़ा। हालांकि गौर करने की बात है कि लिबरल्स पिछले 75 सालों में पैलेस्टीन के लिए कुछ भी नहीं कर सके सिवाय लिप सर्विस के। दुनिया बदल चुकी है, यहां तक कि अरब देशों की भी पैलेस्टीन में कुछ खास इंटरेस्ट नहीं है। अरब में एक कहावत है कि अरब कंट्रीज और इसराइल की लिकुड पार्टी में एक ही अंतर है कि अरब कंट्रीज पैलेस्टीन को ज्यादा डिस्पाइज करते हैं। एमबीएस का 2018 का एक बयान जिसमें वो कहते हैं कि Palestinian should accept Trump proposal और शट अप, इस बात को सब्सटैंशिएट करता है। Right wingers call a spade a spade. शायद इसीलिए ट्रंप एडमिनिस्ट्रेशन ने यूएस एम्बेसी को तेल अवीव से जेरूसलम शिफ्ट कर दिया। जो बाइडन कहते हैं कि वो ट्रंप की बहुत सारी पॉलिसीज को रोल बैक करेंगे, पर शायद इसे वो नहीं बदलेंगे। लेकिन डेमोक्रेट्स के टिपिकल लिप सर्विस अंदाज में उन्होंने ये कहा कि एम्बेसी का एक एक्सटेंशन काउंटर वो ईस्ट जेरूसलम में खोलेंगे ताकि पैलेस्टीनियन के साथ बेहतर कोऑर्डिनेट किया जा सके। अगर ट्रंप इतिहास में दर्ज होंगे तो अपनी फूहड़ता, भौंडेपन और China पॉलिसी के लिए। ये तो तय ही था कि अगर ट्रंप एडमिनिस्ट्रेशन ने अमेरिकन ट्रेड डेफिसिट को प्रायोरिटी इशू बनाया है तो उनका सामना China से होगा ही। China के साथ यूएस का ट्रेड डेफिसिट 2018 में लगभग 400 बिलियन डॉलर का था और शुरुआती टैरिफ के बाद ट्रंप एडमिनिस्ट्रेशन ने फुल स्केल ट्रेड वॉर छेड़ दिया। ट्रंप ने यूएस सिक्योरिटी एपरेटस और उसके फोकस को Middle East से निकालकर कंप्लीटली China की तरफ शिफ्ट कर दिया। ये ट्वेंटी फर्स्ट सेंचुरी का मोस्ट डिसाइसिव स्टेप था। ट्रंप एडमिनिस्ट्रेशन का नैरेटिव जिसमें China को एक ग्लोबल प्रॉब्लम की तरह पेश करता है, काफी हद तक सफल रहा। हाँ, ये भी सच है कि कोरोना पैंडेमिक में जी जिनपिंग की वोल्फ वॉरियर डिप्लोमेसी ने भी China को ग्लोबली एक्सपोज कर दिया। कॉलिंग आउट China ओपनली हो सकता है ट्रंप ने अपने हितों के मद्देनजर किया हो, पर ट्रंप ने सही समय पर विसल को ब्लो किया। ट्रंप के प्रेडिसेसर्स खासकर ओबामा साउथ China सी में China को फ्री हैंड दे चुके थे। टेक्नोलॉजी थेफ्ट, आईपीआर थेफ्ट और economic and human rights front पर भी अपने बिग कॉर्पोरेट्स के दबाव में China को सेफगार्ड करते रहे हैं। डेमोक्रेट्स China पॉलिसी के मामले में हाइड एंड सीक खेलते हैं, बल्कि China डेंग जियाओपिंग के hide your strength and bide your time के युग से बाहर आ चुका है और यूएसए को अगर अपनी प्रमुखता दुनिया में मेंटेन करनी है तो ट्रंप की तरह ही China को कन्फ्रंट करना पड़ेगा। Take the bull by its horns. पर शायद बाइडन डेमोक्रेटिक पार्टी के लेफ्ट विंग के दबाव में ऐसा न कर पाएं। ये बहुत दुर्भाग्यपूर्ण होगा। भारत जैसे देश जो China के बढ़ते कद से परेशान हैं, ट्रंप की वोकल एंटी China पॉलिसी को ज्यादा पसंद करते हैं। ट्रंप एडमिनिस्ट्रेशन ने शुरुआती उदासीनता के बाद लेटली क्वाड, जिसमें यूएस, इंडिया, जापान, ऑस्ट्रेलिया शामिल हैं, को पुश किया और ये कंटिन्यू रहेगा क्योंकि अब ये अमेरिका की जरूरत है। तो कहां फेल करते हैं ट्रंप? कई जगह।
इन सब उपलब्धियों के बीच ट्रंप की कार्यशैली, उनका Twitter diplomacy, attack on press, उनका भौंडापन और deliberate attempt to look bad and illogical भले ही उनके वोटर्स को सूट करता होगा, पर अमेरिका की स्टैंडिंग को दुनिया में कम करता है। यूएसए को अनप्रेडिक्टेबल स्टेट ऑफ अमेरिका बनाना, अलायंस पार्टनर्स को साथ न लेकर चलना, ईरान न्यूक्लियर डील और क्लाइमेट समझौतों से विड्रॉ करना, अनमाइंडफुल इमिग्रेशन पॉलिसी लाना और कई मुस्लिम मेजॉरिटी कंट्रीज को ब्लैंकेट बैन करना यूएस एंट्री से अमेरिका के लिए ग्लोबल ट्रस्ट कैपिटल को इरोड करता है। कोरोना वायरस की हैंडलिंग और अनसाइंटिफिक लीडरशिप के लिए शायद उन्हें एवरेज अमरीकी कभी माफ भी न करें। ट्रंप का मल्टीलैटरल ऑर्गेनाइजेशन को छोड़ना एक सबसे बड़ी भूल थी जो शायद इररिपेयरेबल है। इस प्लेटफॉर्म को छोड़ने का ही नतीजा है कि पाकिस्तान जैसा देश China की मदद से यूएन ह्यूमन राइट काउंसिल में री इलेक्ट हो गया। सोचिए, Pakistan, China and human rights, oxymoron. तो क्या ट्रंप को सिर्फ एक फूहड़, भौंडे और डिवॉइड ऑफ लॉजिक प्रेसिडेंट का ही टैग देकर राइट ऑफ करना उचित होगा, या उनके कार्यकाल में किए गए कुछ बदलाव की रोशनी में उन्हें थोड़ा बहुत क्रेडिट देने की आवश्यकता है, जिसने गाहे बगाहे अमेरिकन फोकस को Middle East से निकालकर China की तरफ मोड़ दिया है? लिबरल लेफ्टिस्ट मीडिया शायद ये नहीं कर पाए क्योंकि they don't call a spade a spade, और सालों से वो यही करते आए हैं। इसी कारण अमेरिका को ट्रंप जैसा प्रेसिडेंट मिला। इसी कारण ट्रंप के हार जाने के बाद भी Trumpism जिंदा रहेगा। Thank you दोस्तों, अगर ये वीडियो अच्छा लगा तो काइंडली इसको लाइक, शेयर और सब्सक्राइब जरूर करें। मैं इस तरह के वीडियोस, इंफॉर्मेटिव वीडियोस बनाता रहूंगा, आप तक पहुंचाता रहूंगा। Thank you for watching.